गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम लोग आठवां class का गणित पढ़ेंगे। गणित में भी हम लोग पिछले वीडियो में हम लोग पढ़े थे COMPOUND INTEREST या चक्रवृद्धि ब्याज। तो चक्रवृद्धि ब्याज को आगे हम लोग एक्सरसाइज 9.3 था उसका, उसको हम लोग आगे बढ़ा रहे हैं। तो हम लोग यहाँ पर उसको आगे बढ़ाते हुए क्वेश्चन नंबर 5 पे करेंगे, ठीक है। तो ये कहता है राखी ने रुपया 8000 तीन वर्ष के लिए 6% वार्षिक दर से साधारण ब्याज पर लिया और काजल उतनी ही राशि ली, मतलब 8000 रुपया ही ली, उतने ही समय के लिए ली, मतलब 3 वर्ष के लिए ही ली, और रेट सिर्फ उसका 4% है और उसका 6%। ये ले ली चक्रवृद्धि ब्याज पर, जबकि ब्याज वार्षिक संयोजित होता है, मतलब साल में एक ही बार जोड़ा जाता है, ठीक है। यदि दो बार जोड़ा जाता तो अलग हो जाता, तो ये एक ही बार जोड़ा जाता है। तो पूछता है किसको अधिक ब्याज देना पड़ेगा और कितना अधिक देना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम लोग निकालते हैं राखी का साधारण ब्याज है इसका, तो लिखते हैं राखी के लिए साधारण ब्याज निकालेंगे हम लोग, मतलब सिंपल इंटरेस्ट एसआई बराबर, हम लोग को फार्मूला पता है, मूलधन गुने दर गुने समय बटा 100, या P into R into T by hundred. तो हम लोग यहाँ पर लिखते हैं 8000 रुपया मेरा मूलधन है, देखिए समय हो गया 3 वर्ष और रेट हो गया 6%। बस हम लोग इसको सॉल्व कर देंगे। तो यहाँ देखेंगे ये 240 इंटू छः, ठीक है, हो गया ये। हम लोग देखें 240 रुपया यहाँ पर उसको देना होगा, सॉरी 240 नहीं 1440, 1440 रुपया देना होगा। अब हम लोग निकालते हैं COMPOUND INTEREST काजल के लिए, सीआई। तो सीआई निकालने के लिए हम लोग को करना क्या पड़ता है, पहले हम लोग निकालते हैं अमाउंट, मतलब मिश्रधन। हम लोग पहले मिश्रधन पहले निकाल लेते हैं। तो मिश्रधन बराबर होता है P into R, P into one plus rate by hundred, one plus rate इसका है चार बटा सौ और समय दिया हुआ है 3 वर्ष, ठीक है। अब हम लोग इसको सॉल्व सिर्फ कर देंगे, तो ये हो जाएगा 8000 गुने ये हो जाएगा, एलसीएम ले लेंगे सौ, तो सौ एकम सौ प्लस चार का पावर तीन। इसको लिखेंगे हम लोग आठ हज़ार गुने एक सौ चार बटा सौ गुने एक सौ चार बटा सौ गुने एक सौ चार बटा सौ। तो यहाँ से तीन जीरो तक कट जाएगा, दो और एक तीन, बाकी बच गया मेरे पास एक सौ चार इंटू एक सौ चार इंटू आठ, ठीक है, बटा तीन जीरो नीचे रहेगा। तो एक सौ चार इंटू एक सौ चार, हम लोग इसको सॉल्व करके देखते हैं कितना आता है। सो इसको हम लोग पहले काट लेते हैं, ये पच्चीस बार में कट जाएगा और ये छब्बीस बार में कट जाएगा, ठीक है, छब्बीस बटा पच्चीस, और बाकी कुछ कटना नहीं है। अब हम लोग इसको मल्टीप्लाई करके और इसको डिवाइड कर लेते हैं। मल्टीप्लाई करेंगे एक सौ चार इंटू एक सौ चार इंटू छब्बीस, तो इस तरीका से ये आता है double two four nine seven two eight, seven two eight by नीचे हो गया पच्चीस दहा ढाई सौ, ठीक है। जब हम लोग इसको डिवाइड कर लेंगे तो यह आ जाएगा आठ हज़ार नौ सौ अंठानवे पॉइंट नाइन वन, इतना रुपया आ गया। ये मेरा है मिश्रधन, तो सी आई कितना हो जाएगा, तो ए माइनस पी करते हैं हम लोग, तो अमाउंट माइनस मतलब आठ हज़ार नौ सौ अंठानवे पॉइंट नाइन वन माइनस आठ हज़ार। जब इसको हम लोग जब सॉल्व कर देंगे तो ये आएगा पॉइंट जीरो नाइन और ये आ जाएगा चार सौ इकतालीस रुपया नौ पैसा, ठीक है। तो हम लोग का ये आंसर ये हो गया। तो कौन बेसी देगा, ठीक है। तो देखिए तो ये चौदह सौ चालीस था और ये मेरा हो गया चार सौ इकतालीस रुपया नौ पैसा, सॉरी ये हो गया हम लोग का नौ सौ अंठानवे रुपया इक्यानवे पैसा, ठीक है। ये हो गया हम लोग का। तो हम लोग यहाँ पर देखें क्या पूछा था किसे अधिक ब्याज का भुगतान करना करना पड़ेगा, तो लिखेंगे हम लोग राखी को, हम लोग यहाँ पे लिखेंगे राखी को अधिक भुगतान करना पड़ेगा, अधिक भुगतान करना पड़ेगा, ठीक है। एक आंसर तो ये हो गया। अब कहता है कितना अधिक करना पड़ेगा, <clears throat> तो उसको हम लोग निकालेंगे चौदह सौ चालीस माइनस नौ सौ अंठानवे पॉइंट नाइन वन, इसको हम लोग घटा देंगे तो ये आ जाएगा चार सौ इकतालीस रुपया नौ पैसा ना, नौ, नौ में से आठ गया एक, तेरह में से नौ गया चार, तेरह में से नौ गया चार, ठीक है, इतना रुपया अधिक, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पर पहले निकाले हैं सिंपल इंटरेस्ट, फिर हम लोग COMPOUND INTEREST निकाल लिए। COMPOUND INTEREST निकालने के बाद हम लोग देखे कि किसका बेसी आया, जिसका बेसी आया उसमें से घटा दिए हम लोग, उतना ही अधिक देना पड़ेगा। अब हम लोग अगला क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ कहता है कि वो खरीदा कितना, स्कूटर खरीदने के लिए लोन लिया बैंक से, कितना रुपया लिया, पच्चीस सौ, रेट है उसका टेन परसेंट, और बोलता है कि ब्याज जो है वो प्रति वर्ष संयोजित होता है, मतलब साल में एक ही बार जोड़ा जाता है। तो दो वर्ष चार महीना, तो हम लोग यहाँ पर निकालेंगे ये जो समय जो है दो वर्ष चार महीना, तो ये बिल्कुल अलग-अलग निकाल लेंगे हम लोग। तो हम लोग पहले लिखते हैं अमाउंट बराबर, पूछता है कुल कितनी राशि देनी पड़ेगी, कुल कितनी राशि का मतलब टोटल अमाउंट कितना देना है, मतलब मिश्रधन कितना देना है हम लोग को, ठीक है। तो हम लोग अमाउंट बराबर पहले लिखते हैं पच्चीस सौ, ये वाला मूलधन one plus ten by hundred का पावर टू, इसलिए कि चार माह जो है ना इसको हम लोग पहले बाद में निकाल लेंगे, पहले हम लोग निकालते हैं दो साल का। तो हम लोग इसको जब सॉल्व कर देंगे तो कितना आ जाएगा, पच्चीस सौ, एक जीरो एक जीरो कट जाएगा, ये, ये दस ले लेंगे एलसीएम, तो यहाँ पे दस एकम दस और ये प्लस एक पावर दो, मतलब इसको हम लोग जब सॉल्व किए तो ये हो गया पच्चीस सौ इंटू ग्यारह बटा दस इंटू ग्यारह बटा दस, ये दो जीरो कट जाएगा, ये पच्चीस इंटू एक सौ इक्कीस कर लेंगे हम लोग, ठीक है, एक सौ इक्कीस इंटू पच्चीस, तो पच्चीस एकम पच्चीस की पाँच हासिल दो, और पच्चीस दूनी पचास और दो बावन की दो हासिल पाँच, पच्चीस एकम पच्चीस पाँच तीस, तीस पच्चीस हो जाएगा ये हम लोग का अमाउंट। ये इतना जो है वो अगला जो चार महीना जो और बचा है मेरे पास चार माह, उसके लिए ये मूलधन या प्रिंसिपल होगा। तो अब हम लोग निकालेंगे इतना के लिए एसआई, एसआई ठीक है बराबर, तो ये मूलधन हो गया ये मेरा तीन हजार पच्चीस गुना समय है मेरा चार बटा चार माह है, तो माह को एक साल में कितना माह होता है तो बारह, तो हम लोग चार माह को जब वर्ष में चेंज करेंगे तो क्या करेंगे हम लोग, चार माह को वर्ष में चेंज करने के लिए चार बटा बारह, बारह से डिवाइड कर देंगे। तो हम लोग यहाँ पे लिखेंगे चार बटा बारह गुने रेट मेरा है टेन परसेंट इंटू हंड्रेड, यही फार्मूला होता है, इसे बैठा दिए हम लोग। अब हम लोग देखेंगे ये चार तिहाई बारह और ये कट जाएगा, ठीक है। तो नीचे हो गया मेरा तीस, तीस पच्चीस भागा तीस, ठीक है। ये मेरा जो भी आएगा ये, ये हो जाएगा मेरा एस आई। फिर हम लोग उसको ये वाला में फिर से जोड़ेंगे, अमाउंट निकालेंगे हम लोग, जो आएगा वो आंसर हो जाएगा। कर दिए तो ये आ गया हम लोग का इतना अमाउंट आएगा सौ पॉइंट एट थ्री, इतना रुपया हो गया। अब हम लोग निकालेंगे मिश्रधन या टोटल अमाउंट, मिश्रधन या टोटल अमाउंट बराबर, तो ये वाला अमाउंट प्लस सौ पॉइंट एट थ्री जोड़ देंगे हम लोग तो इकतीस सौ पच्चीस पॉइंट एट थ्री इतना रुपया ये आ गया हम लोग का आंसर। दो वर्ष चार माह के बाद इतना रुपया उसको भुगतान करना पड़ेगा। ये हो गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। वर्ष दो हज़ार के अंत में एक स्थान की जनसंख्या बीस हज़ार है, तो उन्नीस सौ अंठानवे में जनसंख्या कितना था? पहला तो क्वेश्चन यही है। रेट दिया हुआ है पाँच प्रतिशत, तो हम लोग यहाँ पे लिखते हैं ये दर बराबर पाँच प्रतिशत। हम लोग को प्रिंसिपल नहीं पता है, माने मूलधन नहीं पता है, मूलधन या पी बराबर ये हम लोग मान लेते हैं कि ये एक्स है, ये हम लोग मान लेते हैं। तो अब हम लोग को चाहिए क्या? समय। समय देखिएगा कितना होता है, समय बराबर, तो ये अंठानवे में जनसंख्या पूछता है कि कितना था वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में जनसंख्या, ठीक है। तो हम लोग जोड़ लीजिए तो अंठानवे के बाद कितना होता है, दो साल होता है ना, निन्यानवे और एक दो हज़ार। तो हम लोग यहाँ पे लिखते हैं समय बराबर दो वर्ष, ठीक है। तो ये जनसंख्या जब भी बढ़ेगा तो ये COMPOUND INTEREST के दर से बढ़ेगा, मतलब हम लोग को यहाँ पे सी आई निकालना है। तो हमारा अमाउंट हमको पता है, ये यहाँ पर हम लोग इसको देखेंगे ए बराबर हम लोग को दिया हुआ है बीस हज़ार, ठीक है, इतना जनसंख्या हम लोग को पता है। तो अब हम लोग जो फार्मूला जानते हैं उस पर बैठाएंगे हम लोग, ए बराबर ए बराबर P one plus R by hundred to the power T, यही होता है। तो हम लोग लिखेंगे बीस हज़ार बराबर पी के जगह पे हम माने हैं एक्स, वन प्लस रेट है मेरा पाँच बटा सौ और दो वर्ष समय है, इसको हम लोग यहाँ से काट लेंगे, ये ऊपर में एक है, इसको जब सॉल्व करेंगे तो क्या आ जाएगा एक्स बीस एकम बीस प्लस एक बटा बीस बटा पावर दो। इसको हम लोग लिखेंगे एक्स इक्कीस बटा बीस, मतलब चलिए एक बार और लिख देते हैं, इसको और लिख देंगे तो एक्स गुने चार सौ इकतालीस बटा चार सौ, इतना लिख दिया हम लोग। अब एक्स बराबर निकालेंगे तो ये क्या हो जाएगा, बीस हजार भागा चार सौ इकतालीस बटा चार सौ, ये जस्ट उल्टा होगा। अब हम लोग जब इसको सॉल्व कर देंगे तो ये हो जाएगा बीस हजार, ठीक है, ये भागा है तो ये उलट जाएगा ना, तो ऊपर चला जाएगा चार सौ बटा नीचे चला जाएगा चार सौ इकतालीस, ठीक है, ये इतना हो गया। अब हम लोग इसको जब सॉल्व करेंगे तो ये कितना आएगा, तो चार दूनी आठ, एक दो तीन चार दो छः, एक दो तीन चार पाँच छः बट्टा फोर फोर वन, ठीक है। इसको हम लोग कितना आ जाएगा, अट्ठारह हजार एक सौ इकतालीस पॉइंट फाइव एट, ठीक है, ये इतना ही आएगा। जब ये इतना आ जाएगा तो हम लोग को पता है ये जनसंख्या है, तो जनसंख्या तो आधा सुधा तो होगा नहीं, इसका मतलब, इसका मतलब हम लोग इसको पूरा पूरा ये अट्ठारह हज़ार एक सौ चालीस आता है, तो हम लोग इसको मान लेंगे और अट्ठारह हज़ार एक सौ इकतालीस, ये इतना जनसंख्या उन्नीस सौ अंठानवे में था। अब हम लोग को बोलता है कि दो हज़ार दो में जनसंख्या ज्ञात कीजिए, तो अब जस्ट यहाँ पर हम लोग देखेंगे, यहाँ पर जो मेरा ये फर्स्ट पार्ट हो गया, ये सेकंड पार्ट के लिए P बराबर कितना होगा, ये बीस हज़ार, आर बराबर कितना होगा पाँच परसेंट, और टाइम समय बराबर, तो देखिए दो हज़ार का था, दो हज़ार दो में पूछता है तो फिर दो वर्ष होगा ये, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे फिर वही निकालेंगे, अमाउंट यहाँ पे निकालेंगे हम लोग, ए बराबर वाट, तो ए बराबर बीस हज़ार इंटू एक प्लस पाँच बटा सौ का पावर दो। अभी हम लोग जस्ट यहाँ पे सॉल्व किए थे, है ना, हम लोग डायरेक्ट इसको लिख सकते हैं बीस हज़ार, इसको काट लेंगे तो ये बीस, मतलब डायरेक्ट लिखते हैं ना इक्कीस बटा बीस का पावर दो, तो बीस हज़ार गुने ये हो जाएगा चार सौ इकतालीस बटा चार सौ, ये कट जाएगा दो, चार से काटेंगे चार पचे बीस और एक जीरो, और इसको मल्टीप्लाई कर देंगे हम लोग तो जीरो पाँच एकम पाँच, पंचों के बीस की जीरो, पंचों के बीस और दो बाईस, इतना पॉपुलेशन हो जाएगा सन दो हज़ार दो में, ठीक है। ये भी हो गया हम लोग का आंसर, ये सेकंड पार्ट हो गया।
यहाँ तक हम लोग देख लिए। आज पाँच छः सात तीन प्रश्न को देखे हैं और शायद आप लोग को समझ में आया होगा। यदि समझ में आया होगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, दूसरे को शेयर ज़रूर कीजिए जिससे कि उनको भी फ़ायदा हो। और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।